अशोकनगर की राजनीति में एक बड़ा उलटफेर आज देखने को मिला है। जैसा कि हम सभी को पता है कि चुनावी दौर चल रहा है और चुनाव में राजनीति में इधर से उधर जाने की एक परंपरा सी बन गई है, लेकिन अशोकनगर में जो आज हुआ है ये आने वाले दिनों में एक बड़ा मील का पत्थर साबित होने वाला है। दरअसल अशोकनगर का जाना पहचाना राव परिवार, जिसके बड़े लड़के को congress द्वारा मुंगावली में प्रत्याशी बना दिया गया था, उनके छोटे बेटे जो कि मध्य प्रदेश सरकार में अल्पसंख्यक पिछड़ा वर्ग वित्त विकास निगम में उपाध्यक्ष है, राज्य मंत्री दर्जा है, उन्होंने आज भाजपा का दामन छोड़ दिया है। साथ ही साथ इनकी माता माताजी जो कि जिला पंचायत की अध्यक्ष रही हैं, उन्होंने भी भाजपा की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। हमारे साथ स्वयं मौजूद हैं राज्य मंत्री दर्जा अजय यादव जी। हम इनसे जानेंगे क्या कुछ ऐसे कारण रहे और क्या कुछ इनकी भविष्य की प्लान है। अजय जी, ऐसी क्या आ, आ, मतलब परिस्थिति सामने आई कि आपको आज भाजपा से त्यागपत्र देना पड़ा?
देखिए, जो भारतीय जनता पार्टी की जो रीति नीति थी, जो विचारधारा थी, वो अब समाप्त हो गई है। कुछ लोगों के आने के कारण जो भारतीय जनता पार्टी पहले से रही है, अब वह भारतीय जनता पार्टी नहीं रही है।
चूँकि पार्टी से जिसमें हम शायद जन्म से ही जिस पार्टी में काम कर रहे हैं, आपका पूरा परिवार लगभग सन अस्सी से काम कर रहा है, ऐसी पार्टी को त्याग देना अपने आप में एक बड़ा साहसिक और स्वाभिमान वाला निर्णय। आपके मन में भी कई कुंठाएँ होंगी, क्या कुछ ऐसे कारण थे? क्या आप किसानों की समस्याओं को नहीं सुन पा रहे थे या पार्टी आपको उपेक्षित कर रही थी?
देखिए, एक जनप्रतिनिधि का कार्य होता है कि जनता की सेवा, जनता के कामों को पूरा करे, उनकी अपेक्षाओं पर खरा उतरे। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मुझ पर राज्य मंत्री का दर्जा होने के बाद भी मैं जनता के कार्य नहीं करा पा रहा था। कहीं ना कहीं मेरे मन में अंदर अब ग्लानि होती थी कि मैं इतने बड़े पद पर होने के बाद भी कार्यकर्ताओं के कार्य नहीं करा पा रहा हूँ। और दूसरा मुद्दा जो मैं अशोकनगर ज़िले में देखता आ रहा हूँ, इतना भ्रष्टाचार जब से मैं भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ हूँ, चूँकि मेरे पिताजी 1980 से भारतीय जनता पार्टी में काम किया है, उसके बाद से जब मैं 2013 मंडी अध्यक्ष बना हूँ, तब से मैं भारतीय जनता पार्टी की मैं और राजनीति में आया हूँ, तब से मैंने अभी तक इतना भ्रष्टाचार नहीं देखा जितना भ्रष्टाचार अभी हमारे अशोकनगर ज़िले में चल रहा है।
आप इस भ्रष्टाचार के पीछे जिम्मेदार किसको मानते हैं? क्योंकि जो पिछली सरकार थी वो congress से टूट कर आए विधायकों के सहयोग से बनी थी, तो क्या congress से जो विधायक आए या अन्य लोग आए उनकी वजह से पार्टी का माहौल ख़राब हुआ है?
मैं मानता हूँ कहीं ना कहीं जो अन्य लोग आए हैं और उनका ही मुख्य कारण मानता हूँ कि उनके आने से ही यह भ्रष्टाचार यहाँ पर बढ़ा है।
भविष्य में आपका क्या कुछ कदम होगा? ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि आप बहुत जल्द congress पार्टी ज्वाइन करेंगे।
जी हाँ, मैं भारतीय जनता पार्टी छोड़कर congress पार्टी ज्वाइन करूँगा और मेरा कार्य और मेरे पूर्वजों का जो कार्य रहा है, मेरे पिताजी का जो कार्य रहा है, जनता की सेवा करना, वही जनसेवा मुझे करना है और congress में जाकर मैं वह कार्य करूँगा।
ऐसा सुनने में आया कि अमरोद में 20 तारीख को एक बड़ा आयोजन होने वाला है, हजारों लोगों की संख्या में कार्यकर्ता जो है भारतीय जनता पार्टी छोड़कर congress में शामिल होंगे। साथ ही साथ आपके जो पूज्य पिताजी उनकी प्रतिमा का अनावरण वगैरह भी वहाँ पर होना है। क्या कुछ कार्यक्रम है, क्या कुछ रूपरेखा उसकी?
जी देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आज से चार साल पहले मैं अपनी पिताजी की मूर्ति बनवा के तैयार करके रख ली थी और मैंने कई बार माननीय मुख्यमंत्री जी से आमने सामने बैठकर बातचीत की। उन्होंने हमेशा आश्वासन दिया कि मैं जल्द आपके ग्राम अमरौद का कार्यक्रम बनाऊंगा और उनकी मूर्ति का अनावरण करेंगे। चूँकि लंबा समय हो गया, मूर्ति घर पर रखी रही, यह भी बड़ा शर्मनाक बात थी और यह मूर्ति घर पर रखी होना अच्छी बात नहीं होती है। तो यह समय जब आया और मुझे congress में जाना पड़ा तो चूँकि मैंने congress के बड़े पदाधिकारियों से बात की तो उन्होंने आश्वासन दिया कि हम 20 तारीख को आकर मूर्ति का अनावरण करेंगे और आप वहीं congress पार्टी को ज्वाइन करेंगे।
आपके भाजपा छोड़कर congress में जाने के बाद क्या कुछ राजनीतिक माहौल यहाँ पर देखने को मिलेगा? मुंगावली का परिणाम किस तरह का रहेगा और पूरे जिले का वातावरण क्या कुछ रहेगा?
देखिए, मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के सैकड़ों कार्यकर्ता जो व्यक्तिगत रूप से मुझसे जुड़े हैं, जो व्यक्तिगत रूप से लंबे समय से हमारे साथ कार्य करते आ रहे हैं और कहीं ना कहीं अन्य पार्टियों से मैं उनको लेकर भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया था, वो कहीं ना कहीं सारे के सारे लोग छोड़कर भाजपा को और congress ज्वाइन करेंगे।
तो मतलब ये तय कि आप congress पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं?
जी बिल्कुल तय है। मैं आने वाली 20 तारीख को माननीय पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी के सामने congress ज्वाइन करूंगा।
एक और कयास लगाया जा रहा है कि आप शायद सिरोंज से congress के चेहरे हो सकते हैं, कितनी सच्चाई इस बात को लेकर?
देखिए, राजनीति शर्तों पे नहीं होती, ना की जानी चाहिए, ना मेरी कोई शर्त है। राजनीति अपनी काबिलियत पे होती है और वह आने वाला समय अपने आप दिखाएगा।
हमसे चर्चा करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे अजय यादव जी, राज्य मंत्री दर्जा। इन्होंने आज ही भारतीय जनता पार्टी से अपनी प्राथमिक सदस्यता से और सभी पदों से इस्तीफा दे दिया। साथ ही साथ इनकी माताजी ने इस्तीफा दिया और इनके साथ एक बहुत बड़ा कुनबा जो कि भारतीय जनता पार्टी में लंबे समय से काम कर रहा था, वे भी पार्टी से इस्तीफा दे रहा है और आने वाली 20 तारीख को congress का दामन थामेंगे। अशोकनगर से ACN Bharat के लिए आशीष मालवीय।